अगर फ्रेंड्स आपके पास ओप्पो का a3x 5g है और नहीं आ रहा है आपके इस फोन में 5g network, तो आज इस वीडियो में कुछ छोटे-छोटे स्टेप आपको बताएंगे जिन्हें फॉलो कीजिए, फिर आप इस फोन के अंदर बहुत आसानी से 5g network का यूज कर सकते हो, ला सकते हो इस फोन में 5g network. चलिए आपको बताते हैं आपको करना क्या है। सबसे पहले तो इस फोन की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। सेटिंग को ओपन करने पर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मोबाइल नेटवर्क, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिम वन की 5g network सेट करना है या फिर टू के, उसके लिए आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वन के सेलेक्ट करना है तो वन पर आप क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पर सेलेक्ट करने पर आपको नेटवर्क टाइप देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करके चेक कीजिए, आपको 5G पर सेलेक्ट होना चाहिए। यहाँ पर सेलेक्टेड है तो काफ़ी बढ़िया बात है, तो आप यहाँ से वापस आ जाइए। आपको डेटा रोमिंग यहाँ से ऑन कर देना है। डेटा रोमिंग ऑन करने के बाद अगर आपके इस फोन में अभी 5G network नहीं आते तो यहाँ पे आपको ऑपरेटर देखने को मिलता है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऑटो नेटवर्क आपके सेलेक्टेड रहते हैं, इसको आप यहाँ से बंद कर दीजिए, इस तरह से ऑफ पर क्लिक कीजिए। अब आपके फोन के अंदर सर्चिंग होना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, जितनी भी नेटवर्क है आपके एरिया में वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप फोन के अंदर जियो का नेटवर्क यूज कर रहे हैं तो जियो 5G के लिए सेलेक्ट कीजिए। अगर बी आई का यूज़ कर रहे हैं तो बी आई 5G के लिए सेलेक्ट करेंगे। अगर एयरटेल है तो एयरटेल 5G के लिए सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा अगर फ़ोन में बी एस एन एल का सिम है तो उसके लिए भी आप यहाँ पर देख पाओगे, जो भी नेटवर्क आप यूज़ कर रहे हैं फ़ोन के अंदर उसके लिए ही आपको 5G network सेलेक्ट करनी है। अब जैसे कि हम जियो का नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं तो जियो 5G यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए, फ़ोन में रजिस्टर्ड हो जाएगा आपका 5G network. अब आपके फ़ोन में 5G network आना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से इस फोन की आप 5G network setting कर सकते हैं।